पती पतनी का सच्चा प्यार एक लड़के ने बहुत ही खुबसूरत लड़की से साधी की साधी के बाद दोनों की जिन्दगी बहुत प्यार से गुज़र रही थी वह उसे बहुत चाहता था और उसकी खुबसूरती की हमेशा तारिफ किया करता था लेकिन कुछ महीनों के बाद लड़की चर्म रोक से ग्रसित हो गई और धीरे धीरे उसकी खुबसूरती जाने लगी को इस तरह देख उसके मन में डर समाने लगा कि यदि वह बच्शूरत हो गई तो उसका पती उससे नफरत करने लगेगा और वह उसकी नफरत बरदास्त नहीं कर पाएगी इस बीच एक दिन पती को किसी काम से सहर से बाहर जाना पड़ा काम खत्म कर जब वह घर वाबस लोट रहा था उसका एक्सिडेंट हो गया एक्सिडेंट में उसने अपनी दोनों आखे खो दी लेकिन इसके बावजूद भी उन दोनों की जिन्दगी समान तरीके से आगे बढ़ती रही समय गुजरता रहा और अपने चर्म रोक के कारण लड़की ने अपनी खुपसूर्ती पूरी तरह गवा दी वह बत्सूरत हो गई लेकिन अंधे पती को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था इसलिए इसका उनके खुशाल विवाहिद जीवन पर प्रभाव नहीं पड़ा वह उसे उसी तरह प्यार करता रहा एक दिन उस लड़की की मौत हो गई पती अब अकेला हो गया था वह बहुत दुखी था वह उस सहर को छोड़ कर जाना चाता था उसने अंतिम संसकार की सारी क्रियाविधी पूर्ण की और सहर छोड़ कर जाने लगा तब ही एक आदमी पीछे से उसे पुकारा और पास आकर कहा अब तुम बिना सहारी के अकेले कैसे चल पाओगे इतने साल तो तुम्हारी पत्नी तुम्हारी मदद किया करती थी पती ने जवाब दिया दोस्त मैं अंधा नहीं हूँ मैं बस अंधा होने का नाटक कर रहा था क्योंकि यदि मेरी पत्नी को पता चल जाता कि मैं उसकी बचूरती देख सकता हूँ तो यह उसे उसके रोक से जादा दर्द देता इसलिए मैंने इतने साल अंधे होने का निखावा किया वह बहुत अच्छी पत्नी थी मैं बस उसे खुस रखना चाहता था सीख खुस रहने के लिए हमें एक दूसरे की कमियों के प्रती आखे बंद कर लेनी चाहिए और उन कमियों को नजर अंदाज कर देना चाहिए